माता के भगत माता का लॉकेट पहन सकते हैं। सूर्य का लॉकेट पहनने से सूर्य बलवान होता है। स्वस्तिक का पहनने से सभी कार्य बनते हैं और कृष्ण जी का पहनने से लाभ मिलता है। हनुमान जी से संकट दूर होते हैं। गदा पहनने से जीवन में सुख शांति आती है। हनुमान जी का लॉकेट हनुमान जी के भक्तों को जरूर पहनना चाहिए। ये मछली का है, इससे जीवन में वृद्धि होती है। मोती पहनने से मन में शांति आती है और जितने भी मोती माणिक और न, वो ये दिखाए गए हैं पत्थर या जिनको हम माणिक वगैरह मोती माणिक कहते हैं, ये सभी हमें अपनी राशियों के अनुसार ही पहनने चाहिए, तभी हमें लाभ प्राप्त होता है। किसी पंडित को दिखाकर ही पहननी चाहिए, वैसे तो ये हमें कष्ट भी प्रदान कर सकते हैं। सभी जो एक एक राशि का अलग-अलग हम मानते हैं स्वामी होता है, उसके अकॉर्डिंग ही पहनना चाहिए। ये बहुत सारी हमारे जीवन में वृद्धि के लिए होते हैं। आप देखिए कि हर घर में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए और सोने की सीढ़ी ज़रूर चढ़ानी चाहिए। अगर कोई मृत्यु के उपरांत दादा रखते हैं, ये बेलपत्थर घर में ज़रूर रखना चाहिए। इसकी पूजा आप कभी भी कर सकते हैं अगर आपको नहीं मिलता है। ये माता लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है और ऐसी ही कई चीज़ें हमारे शास्त्रों में मिलती हैं। माता रानी को आंखें आप चढ़ा सकते हैं और तोप घर में संकटों को दूर करने के लिए भी कई जगह पर प्रयोग किया जाता है। और यहाँ पर खड़ाऊ का प्रयोग करते हैं, इन पर सभी माता के शुभ चिन्ह बने होते हैं। यहाँ पर देखो बिल्ली है, जो कभी हम बिल्ली वगैरह मार देते हैं तब चढ़ा जाती है। ये तोप भी रखना शुभ है। माता लक्ष्मी के चिन्हों पैर पर क्या क्या होना चाहिए। तीन आकृति वाला बेलपत्र है। <coughs> तोता भी रखना घर में बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है। तोते से मिठास उत्पन्न होती है। ये सुंदर सा है, ये एक घर क्या है, अगर घर नहीं बन रहा है तो इस तरह का मंदिर में दान करना चाहिए। ये आपका डमरू की आकृति है और आप ये सभी देख सकते हैं कि इनका बहुत ही प्रभाव रहता है। ये सभी आपको हम दिखा रहे हैं। हमारे चैनल पर आपको बहुत सारी चीज़ें दिखाई जाती हैं। यूट्यूब पर भी हम लाइव आते हैं और उसके द्वारा भी आपसे बात होती है और इंस्टा पर भी आप हमें अपनी बहुत सारी जोत के फूल भेज सकते हैं। BABA KA AASHIRWAD आप हमारा जो रोहतक में दरबार लगता है बालाजी महाराज के नाम से, उनकी कृपा से जो शनिवार और रविवार को लगता है, आप रविवार को आ सकते हैं और जो भी आपकी समस्या है उसका कष्ट निवारण प्राप्त कर सकते हैं। भोलेनाथ की जय हो, जय हो शिव शंकर की। बाबा जी का आशीर्वाद सभी को प्राप्त होता रहे। जय माता।